हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज जो है देखने वाले हैं कि आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या कुछ सोच रहे थे आपके बारे में, क्या कुछ फील कर रहे थे, क्या कुछ उनके इमोशंस थे, फीलिंग्स थी, क्या सोच रहे थे वो। साथ ही साथ आपके लिए हम देखने वाले हैं कि उनके उनका नेक्स्ट एक्शन क्या रहने वाला है और आपकी भी एनर्जी को चेक करने वाले हैं हम आज के अपनी इस रीडिंग में। तो चलिए करते हैं हम रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं आपके लिए और आपके पार्टनर के लिए। ठीक है, तो चलिए होली के दिन इस महापर्व पे <laughs> होली फेस्टिवल पे हम लोग ये रीडिंग कर रहे हैं। तो चलिए करते हैं होली का त्यौहार सेलिब्रेट। गाइड करें एंजल्स, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे? ओके, सो फोकस कीजिए आप। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं जो है छुट्टी नहीं रखूँगी, मतलब कि आप लोग को रीडिंग मिला करेगी, उसी के दौरान से आपको रीडिंग मिल रही है। Just a minute. I hope आप सबने जो है रंग खूब खेला होगा और शाम को अबीर भी आप लोग खेलने वाले हैं। <laughs> सो, चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या निकल के आते हैं आप लोगों के लिए। गाइड करें angels. Okay, just a minute. Okay okay, very nice, very nice. Six of wands, devil की एनर्जी है। Okay, king of swords, eight of cups, queen of pentacles, knight of pentacles. Okay, so ये कार्ड्स निकले हैं। Just a minute. Okay, so ये कार्ड्स आपके पार्टनर के लिए आए हैं। ठीक है, तो देखते हैं सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। ओके, यहाँ पे आया है eight of swords, ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना, आज सुबह सुबह अगर मैं देखूं तो आज सुबह सुबह सबसे पहले तो आपकी याद बहुत ज़्यादा हावी थी इस पर्सन के ऊपर। आपकी याद, आपकी बात आपके पार्टनर के ऊपर काफ़ी हावी रही है, क्योंकि ये जो पर्सन है बाहर से तो बहुत ज़्यादा खुश, बहुत ज़्यादा हैप्पी दिख रहे होंगे, लेकिन अंदर ही अंदर इनका जो मन है काफ़ी परेशान दिख रहा है। आप लोग देख सकते हैं कि किस कितना ज़्यादा ये पर्सन परेशान है। सो यस, आपके पार्टनर के अंदर भी वही एनर्जी दिखाई दे रही है। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर अपने आप को ब्लेम कर रहे हैं कि जो भी चीज़ें हुई हैं ना तुम्हारे वजह से हुई हैं, तुम्हारे वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं और तुम्हारे वजह से ही जो है ना इस रिलेशनशिप में सक्सेस नहीं मिली है। यानी कि पूरी तरीके से ये अपने आप को ब्लेम करते हुए दिखाई दे रहे हैं, पूरी तरीके से ब्लेम करने वाली एनर्जी है। और ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा क्लियर भी हैं। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को एक जो कह सकते हैं ना कि जो तकलीफ़ है, जो दर्द है, जो पेन है, है ना, वो आपके पार्टनर को होता हुआ दिख रहा है। ठीक है, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी बातें रही हैं, या कहें तो जो भी ब्लैक एनर्जीज़ रही हैं, मुझे जहाँ तक लगता है कि आप दोनों के बीच में ब्लॉकेजेस भी काफ़ी ज़्यादा रहे हैं और ब्लैक एनर्जीज़ भी काफ़ी ज़्यादा रही हैं, क्योंकि यहाँ डेविल की भी एनर्जी है। सो यस, आपके पार्टनर इतना ज़्यादा जो है आपको मिस कर रहे हैं कि आज जो है एकदम से अल्कोहल या फिर कहें तो ये पर्सन की आदतें बिगड़ गई हैं, हेल्थ इश्यूज़ होने लगे हैं इनकी आदतों की वजह से, या कहें तो इनका जो रहा है अपना, है ना, जैसे कि अल्कोहल लेना या फिर कहें तो सिगरेट जो है ना यहाँ पे पीना या गांजा, है ना, ये सारी चीज़ें जो है ना ऐसा दिख रहा है जैसे कि अनहेल्दी चीज़ों का जो है ना यूज़ आपके पार्टनर करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ड्रिंक वगैरह सब करते हुए ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मुझे ऐसी फीलिंग्स या ऐसी वाइब आ रही है कि यस आपके पार्टनर जो है ये आज सुबह से ही पूरे तरीके से एकदम बहुत अच्छे तरीके से होली के रंग में तो रंगे ही हैं, साथ ही साथ ये जो पर्सन है यहाँ पे अपने जो तकलीफ़ें हैं, जो दर्द हैं, उनको भी भुलाने की कोशिश करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, मुझे ऐसा फील होता है डेविल की एनर्जी से कि यस आपके पार्टनर जो है ना अपने आप में अपने जो फीलिंग्स हैं, अपने जो इमोशंस हैं, है ना, उसका सामना करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। साथ ही साथ मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर को अंदर से आ, अंदर से जो एक आ, जो पेन होता है ना, वो आपके पार्टनर को तो पेन हो ही रहा है, साथ ही साथ ये जो पर्सन है अपने आप को जो है सरवाइव करते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि कुछ बातें हैं, कुछ अनकही सी बातें हैं, कुछ अनकही सी चीज़ें हैं जो कि ये पर्सन कहते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को जो है पैशन काफ़ी ज़्यादा है और सेक्सुअल फीलिंग्स आज सुबह सुबह से काफ़ी ज़्यादा है आपके पार्टनर के अंदर, ठीक है। सेक्सुअल फीलिंग्स कहे तो अपने आप को आपके तरफ आने से खुद को न रोक पाना, वो एनर्जी भी दिखाई दे रही है। अपने आप को खुद को एक होता ना कि कंट्रोल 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 करते हुए पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। अपने आप को इतना ज़्यादा कंट्रोल कर रहे हैं कि आ, इनके अपने पैशन को भी कंट्रोल करना पड़ रहा है, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि आपका जो आपके जो पार्टनर है ना, काफ़ी तकलीफ़ में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी दर्द में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसी फीलिंग्स आती हुई दिखाई दे रही हैं। King of swords, king of swords का कार्ड। सो, यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। सो यस, आपके पार्टनर काफ़ी प्रैक्टिकल भी हैं, काफ़ी प्रैक्टिकल हैं और मुझे जहाँ तक लगता है कि आपके पार्टनर जितने प्रैक्टिकल हैं ना, उतना ज़्यादा जो है आ, मतलब आ, एक होता है ना कि लॉयल होकर के सोचना है ना, तो आपके पार्टनर बहुत लॉयल होकर के सोचते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसा दिख रहा है कि लॉयल्टी भी काफ़ी अच्छी है आपके पार्टनर के अंदर और लॉयल रह कर के ही बहुत सारी चीज़ों को जो है ना समझना, बहुत सारी चीज़ों को गेन करना, ये सारी चीज़ें जो है मुझे नज़र आ रही है आपके पार्टनर के अंदर, ठीक है। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में कुछ ऐसी बातें ज़रूर हैं। ओके सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी के अनुसार से कि यस, आपके पार्टनर को काफ़ी पेन, काफ़ी तकलीफ़ हो रही है, लेकिन आपके पार्टनर जो है ना बहुत प्रैक्टिकल रहने की कोशिश कर रहे हैं। आज सुबह सुबह अपने आप को मैनेज या कहें तो आ, ये दिखाने की कोशिश इनकी लगातार रही कि नहीं नहीं ये पर्सन ठीक है या फिर इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये अपने आप में ठीक हैं, खुश हैं, ठीक है। ये ऐसी चीज़ें जो है ना करते हुए ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर काफ़ी कुछ चीज़ों को जो है ना सोच रहे हैं और डिसाइड भी कर रहे हैं। मुझे जहाँ तक लगता है कि पर्सन अपने करियर को लेकर के अभी काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड हैं और इनका मानना ऐसा है कि अभी लाइफ में पहले स्टेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पहले लाइफ को स्टेबल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद से उसके बाद से कुछ चीज़ें होना तो सही लगती हैं, ठीक। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कार्ड में। साथ ही साथ मुझे ऐसा भी फील हो रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ऐसी एनर्जी है द हैंगमैन। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जिसे कह सकते हैं ना कि बहुत ही मायूस, बहुत ही ज़्यादा उदास और बहुत ही ज़्यादा परेशान होना, ठीक है, वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। ऐसा मुझे फील हो रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो आ, वो एक होता है ना कि स्टक सी एनर्जी है ना, तो वो स्टक सी एनर्जी है, स्टकनेस है, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। मुझे ऐसी वाइब आ रही है, मुझे ऐसी चीज़ें आ रही हैं जैसे कि जिसे कह सकते हैं ना सामना करते हुए आपके पार्टनर मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसी फीलिंग्स या ऐसी वाइब जो है ना दिखाई दे रही है, जैसे कह सकते हैं कि आपके पार्टनर फ्यूचर नहीं दिख देख पा रहे हैं, फ्यूचर डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत उदास है, कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। सो मेरा फोकस बार बार यहाँ पे जा रहा है क्योंकि मुझे लगता है कि होली खेलने के दौरान से मुझे यहाँ चोट आ गई है और बहुत जलस जलन फील हो रहा है। So sorry for this. So मैं यहाँ पे ये बता रही थी कि यस, आपके जो पार्टनर है ना काफ़ी स्टक हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा स्टक हो गए हैं और काफ़ी जो है परेशान है। ऐसा फील हो रहा है मुझे कि ये पर्सन को जो है ना आपके साथ जो है अपनी लाइफ को आगे लेके जाना है या फिर कहें तो आगे फ्यूचर को देखना है, लेकिन ये पर्सन फ्यूचर देख भी पाएंगे आपके साथ कि नहीं देख पाएंगे, इनको ये भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है। बट ठीक है, आपके पार्टनर का ऐसा मानना है कि मैं सब कुछ सही कर लूँगा या कर लूँगी, ठीक है, क्योंकि समय पे जो है ना सब कुछ सही हो जाता है, आपके पार्टनर का मानना ये है, ठीक है। और ये पर्सन करेंगे भी, मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे। और ये जो पर्सन है आपके बहुत ज़्यादा जो है ना बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं कि फोकस होते हुए दिखाई दे रहे हैं, फोकस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मुझे ये भी दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर को जो जो अटैचमेंट होती है फील, उस अटैचमेंट को ये पर्सन बरकरार रखना चाहते हैं, उस अटैचमेंट के साथ जो है ये पर्सन है ना आपके साथ आना चाहते हैं। सो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्यों है यहाँ पे, नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्यों है यहाँ पे, गाइड करें angels. So knight of pentacles की एनर्जी, टेन ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि नाइट ऑफ पेंटिकल्स के साथ टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। सो यस, ये जो पर्सन है फैमिली के साथ आ, आपके साथ आना चाहते हैं या फैमिली को जो है ना फर्स्ट प्रायोरिटी तो देते ही देते हैं, लेकिन आपको भी ये फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, ऐसी फीलिंग्स मुझे आती हुई दिखाई दे रही हैं। मुझे ऐसी वाइब आती हुई दिखाई दे रही है जिसे कह सकते हैं कि नहीं, आपके पार्टनर को तो आपके साथ आना ही आना है, ठीक है, आपके पार्टनर को आपके साथ फ्यूचर बनाना ही बनाना है। बट मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि इनको काफ़ी ज़्यादा ब्राइट सा फ्यूचर बनाना है, ठीक है ना, ब्राइट सी एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। सो यस, मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा होपफुल है, ठीक है, इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग जो है ना काफ़ी होप जो है इनकी जुड़ी हुई मुझे नज़र आ रही है। सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके कार्ड्स में, ऐसी एनर्जी मुझे आती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। सो चलिए देखते हैं आप आ, क्या फील कर रहे थे आज सुबह सुबह। गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूअर्स क्या फील कर रहे थे अपने पार्टनर के लिए। Okay, page of pentacles, six of pentacles, ace of cups, the sorry judgement का कार्ड है, थ्री ऑफ वॉन्ड्स एंड है मेरे पास फोर ऑफ पेंटिकल्स। यस, मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आप इंतज़ार में हो, आप अपने पार्टनर के इंतज़ार में हो और ऐसा दिखता है जैसे कि आपके साथ तो गलत हुआ है, बहुत ज़्यादा गलत हुआ है, ये आपको भी पता है, ठीक है, आपके साथ बहुत गलत किया गया है या आपके साथ गलत हो गया है, ठीक है, बाय नेचर ही हुआ है, लेकिन हुआ ज़रूर है आपके साथ गलत। और इस बात को लेकर के आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हो, बहुत पेन में हो कि यार मेरे साथ ही गलत क्यों होता है, मेरे साथ ही ये क्यों होता है, ईश्वर मुझे कोई राह दिखाओ, ठीक है। तो आप अपने ईश्वर को भी याद करते हुए दिखाई दे रहे हो और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ईश्वर को इसलिए भी याद कर रहे हो क्योंकि यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है ना जैसे कि आ, अब जो है ना, मतलब एक होता है ना कि ईश्वर को याद करना और फील करना कि अरे यार आ, एक होता ना कि आ, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो, ईश्वर है तो माफ़ी तो मिलनी चाहिए, माफ़ी जो है ना मांगते हुए ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहा है। और मुझे ऐसा भी फील हो रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में है ना एक जो कहते हैं ना कि हाल ही में जो चीज़ें हुई हैं, है ना, उसको लेकर के आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा एक जो अटैचमेंट है, है ना, उसको लेकर के भी आप काफ़ी ज़्यादा फील कर रहे हो, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आप अपने आप को थोड़ा सा विजुअलाइज़ कर रहे हो, थोड़ा सा आप जो है ना अपने आप को देख रहे हो, समझ रहे हो, फील कर रहे हो। मुझे ऐसी फीलिंग्स या ऐसी वाइब आ रही है, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आपको क्या करना है, जगलिंग कर रहे हो आप, जगलिंग कर रहे हो कि क्या करूँ मैं, क्या करूँ मैं, कैसे करूँ मैं, रिलेशनशिप को सही करना मेरे हाथ में है भी कि नहीं है, क्योंकि आप बार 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 यही फील कर रहे हो कि यस आपको रिलेशनशिप को जो है ना सही करना है, और सही करना है तो उसके लिए क्या कुछ चीज़ें करनी होंगी, ठीक। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आप अपने पार्टनर को लेकर के काफ़ी श्योर हो कि ये जो पर्सन है मुझसे बात ज़रूर करेगा, ठीक है। आप अपने पार्टनर को लेकर के श्योर हो, लेकिन आपका क्या होना चाहिए डिसीज़न, उसको लेकर के थोड़ा सा आप समझ रहे हो, ठीक है। यहाँ पे अफसोस भी कर रहे हो कि मैंने उसे प्रपोज़ल दिया और उसने एक्सेप्ट नहीं किया, उसने मना कर दिया और उसका कुछ पता नहीं है क्या है क्या नहीं है, कैसे होगा कैसे नहीं होगा, कोई भी आइडिया मुझे नज़र नहीं आ रहा है आपके और आपके पार्टनर का, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को आपके साथ जो कनेक्शन है उसको जोड़ना तो है, लेकिन आ, साथ ही साथ मुझे ये भी फील हो रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को आपके लिए एक जो कह सकते हैं ना कि आ, बहुत अफसोस वाली एनर्जी है, बहुत अफसोस करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि एक फोर ऑफ कप्स का कार्ड, फोर ऑफ कप्स का कार्ड क्लियर दिख रहा है कि अफसोस इसलिए हो रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ है नहीं, ठीक है। कहीं आपको अकेलेपन में रहना पड़ रहा है और आप कंप्रोमाइज़ करना चाहते हो उस पर्सन से, लेकिन कंप्रोमाइज़ भी नहीं कर रहे हैं आपके पार्टनर, उसको लेकर के भी आप थोड़ा अफसोस कर रहे हो। आपको न्यू बिगनिंग करनी है, ठीक है, आपको न्यू बिगनिंग करनी है। और स्पेशली होली के दिन आप वेट कर रहे हो कि अरे यार उसका कॉल आए, मैसेज आए, होली विशेष तो कर ले, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आप आप बस एक बहाना चाहते हो, बहाना चाहते हो कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आए तो सही, पहले पता तो चले कि हाँ ये पर्सन आपके लाइफ में आना भी चाहते हैं कि नहीं आना चाहते हैं, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन यहाँ पे ये तो दिख रहा है कि यस आप अपने पार्टनर को लेकर के काफ़ी दिन प्रतिदिन सीरियस होते चले जा रहे हो और सीरियसनेस मुझे दिखाई दे रही है, दोनों की तरफ से सीरियसनेस मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस न्यू बिगनिंग करना ज़रूरी है आपके लिए भी और आपके पार्टनर के लिए भी, ठीक है। जजमेंट की एनर्जी यहाँ पे ten of cups, yes family बनाने की चाहत बहुत ज़्यादा हो रही है, है ना, फैमिली बनाने की चाहत बहुत ज़्यादा हो रही है। फैमिली बन जाएगी, फैमिली बनाने की चाहत इसलिए भी बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि ऐसा लगता है जैसे कि सबसे पहले तो फैमिली होनी चाहिए, ठीक है ना। फैमिली यहाँ पे आई है और फैमिली होनी चाहिए। यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है कि आ, आपको फैमिली की ज़रूरत है और फैमिली जो है सो है आपके लिए, ठीक। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि फैमिली ही चाहिए आपको और फैमिली के अलावा और कुछ नहीं चाहिए। फैमिली रहेगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, फैमिली नहीं रहेगी तो फिर प्रॉब्लम होगा, है ना। तो ये चीज़ें भी मुझे नज़र आ रही हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप अपने आ, मतलब आ, आप अपने पार्टनर को अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हो, फैमिली बनाना चाहते हो, तो उसके लिए जो है ना कहीं ना कहीं आपने कुछ सोचा ज़रूर है कि यस मुझे करना है, या फैमिली क्या चाहती है या क्या नहीं चाहती है उसके अकॉर्डिंग देखना है। सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप जो है ना इस रिश्ते में थोड़ा सा थोड़ा सा एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी कि फैमिली मतलब कि फैमिली है या फैमिली का आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो वो चीज़ें भी मुझे नज़र आ रही हैं आपके अंदर। फैमिली को लेकर के काफ़ी फोकस्ड हो, ठीक। यहाँ पे आप इंतज़ार कर रहे हो क्योंकि आप इस पर्सन से प्यार करते हो। आपकी सीधी सी बात है कि भाई मैं इंतज़ार कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो मैं प्यार करती हूँ तभी इंतज़ार कर रही हूँ, वरना मैं प्यार नहीं करती तो मैं किसी का इंतज़ार नहीं करती यहाँ पे, ठीक है। सो, वो भी एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आपको अपने पार्टनर से इतना ज़्यादा प्यार कभी फील नहीं हुआ था, लेकिन अब जो है ना आपको फील काफ़ी ज़्यादा होता है। फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा है, फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल की होती चली जा रही है आपकी। अब अपने पार्टनर को भुला तो नहीं पाओगे, ऐसी फीलिंग्स मुझे आती हुई दिखाई दे रही है। ऐसा मुझे फील होता है जैसे कि आप अपने पार्टनर को कैसे भुला दोगे, कैसे उन सारी उन सारी चीज़ों को जो है ना आ, मतलब आ, कैसे आप उन सारी चीज़ों को इग्नोर कर दोगे, आपको खुद को आइडिया नहीं है, ठीक। तो वो एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के साथ क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड, यस मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो एक जो होता है ना कि सबसे बचा करके और इस रिश्ते को आगे तक लेके जाना है। सो वही एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो चाहत ज़रूर है कि यस रिलेशनशिप को जो है ना किसी तरह से बचाएं और इसका फ्यूचर बनाएं। फ्यूचर बनाना चूँकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस रिश्ते का भी, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है, ठीक है। तो चलिए और देखते हैं आपके इस रिलेशनशिप का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, यानी कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, ठीक है। ओके, फोकस कीजिए आप, गाइड करें एंजल्स, फोकस कीजिए आप। इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा, गाइड करें एंजल्स। रीडिंग आज थोड़ी लेट मिल रही है आपको क्योंकि होली थी और हम भी होली खेलने में बिज़ी हो गए, लेकिन मुझे जल्दी आना पड़ा <laughs> क्योंकि आप सबको जो है ना रीडिंग देनी थी। सो गाइड करें एंजल्स। एस ऑफ वॉन्ड्स, इस रिलेशनशिप का फ्यूचर, एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत ही प्यारा कार्ड आया है, एकदम डेविल की एनर्जी आएगी। अरे बाबा, चलो कोई बात नहीं। Five of swords, okay, Seven of pentacles, three of swords and है मेरे पास नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड। ठीक है, तो कार्ड्स को क्लियर कर लेते हैं। एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? हर्मिट की एनर्जी है, डेविल की energy, four of swords, okay, five of swords, four of cups, फिर seven of pentacles, nine of swords, three of swords का कार्ड, the hangman and मेरे पास नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, टेन ऑफ कप्स का कार्ड। ठीक है, सो यहाँ पे दिख रहा है इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या हो सकता है। तो six of wands bottom of the deck, bottom of the deck के अनुसार से तो बदलाव नज़र आ रहे हैं, बट यहाँ पे ये दिख रहा है कि एक अंधेरे के बाद एक उजाला लाने की चाहत तो ज़रूर है आपके पार्टनर के अंदर। ठीक है, यानी कि एक अंधेरा, एक गहरा अंधेरा जो कि आपके लाइफ में बहुत टाइम से है। ठीक है, आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है और आ, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक तरीके के ऐसी एनर्जी भी मुझे नज़र आ रही है जो कि एक आ, आ, एक तरीके की आ, जो प्रॉब्लम है आ, उसको जो है ये पर्सन डिसाइड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये जो अकेलापन है, जो खालीपन है ना आप दोनों की ज़िंदगी में, ये खालीपन आपके पार्टनर को पूरी तरीके से ख़त्म करना है। ठीक है, पूरी तरीके से ख़त्म इसलिए करना है क्योंकि आपके पार्टनर जो है ना बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और कहीं इनके दिल दिमाग में कुछ निगेटिविटी भी आती हुई दिखाई दे रही है, कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं जो कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा ओवर थिंकिंग के अनुसार से, ओवर थिंकिंग की वजह से ये पर्सन इस तरीके की फीलिंग्स रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी ज़्यादा जो है ना यहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक तरीके का जो कह सकते हैं ना कि बहुत ओवर थिंकिंग करने के बाद से, बहुत ज़्यादा सोचने के बाद से यहाँ पे आपके पार्टनर के अंदर वो चीज़ें नज़र आ रही हैं, जैसे निगेटिविटी है, माइंड काफ़ी स्ट्रेसफुल है, माइंड मतलब समझ में नहीं आता है कि क्या करूँ क्या ना करूँ। ठीक है, तो वो चीज़ें भी दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है आपके और आपके पार्टनर के बीच में फोर ऑफ कप्स का card, four of cups and five of swords, एकदम क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपके साथ जो कहते हैं ना कि आ, आने के लिए ये पर्सन तैयार हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कि मैनिपुलेट करते हैं, जो कि इनको एहसास दिलाते हैं कि अरे यार तुमने तो उसे छोड़ दिया, तुमने उसके साथ ऐसा किया वैसा किया, अब तुम्हें वो माफ़ बिल्कुल भी नहीं करेगी, तुम्हारा उसके साथ जाना बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा, तुम्हें नहीं जाना चाहिए। ठीक है, कैसे भी ये लोग करते हैं कि ये पर्सन जो है ना बिल्कुल भी ना जाए, और इस पर्सन को रियलाइज़ भी होता है कि हाँ इन्होंने तो किया है, है ना, इन्होंने तो किया है, इन्होंने जो गलती करी है वो करी है।
सो yes yes, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर फिर भी आ, सोचते ज़रूर हैं कि यस इस रिश्ते में फिर भी मैं मेहनत करूँगा मैं मेहनत करके जो है ना यहाँ पे जो भी चीज़ें करना चाहता हूँ मैं करूँगा ज़रूर ठीक है। लेकिन ये जो पर्सन है बार बार हिचकते हुए भी दिखाई दे रहे हैं कि मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ है ना। ये पर्सन रोते हुए दिखाई दे रहे हैं अकेलेपन में जब भी ये पर्सन रह रहे हैं रोने लग रहे हैं अकेलापन बहुत सता रहा है आपके पार्टनर को अकेलापन बहुत ज़्यादा सता रहा है। आपके पार्टनर एकदम से स्ट्रेस में है कि ये पर्सन करे तो करे क्या क्या करे क्या करे ऐसा जिससे आपका और इनका जो रिश्ता है वो आगे कंटिन्यू हो पाए। ठीक है, मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि द हैंगमैन की एनर्जी है। द हैंगमैन का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस आपके पार्टनर को आपके साथ रिश्ता जो है ना कंटिन्यू करना है बट थ्री ऑफ सॉर्ट्स की भी एनर्जी है। थ्री ऑफ सॉर्ट्स है ना? यस थ्री ऑफ सॉर्ट्स ही है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जब पुराने दिनों को याद कर रहे हैं, इनका दिल टूट जा रहा है, इनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, मैं आगे बढ़ पाऊँगा कि नहीं बढ़ पाऊँगा, ठीक है। ये पर्सन की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि ये पर्सन काफ़ी स्टक है अपनी लाइफ में, है ना। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन सपने तो देख रहे हैं कि सपने आ, मतलब आप दोनों फैमिली में हो, फैमिली बना रहे हो, फैमिली के साथ हो, फैमिली को लेकर के हो, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपके पार्टनर जो है ना यहाँ पे रियलाइज़ करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं और करते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं, एहसास करते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि जो पर्सन है नाइट ऑफ सॉर्ट्स के एनर्जी में है, यानी कि आपके पार्टनर आपको लेकर के है ना आगे बढ़ना चाहते हैं। और टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ कप्स का कार्ड यानी कि फैमिली वाला कार्ड जो कि बता रहा है कि हमेशा के लिए रियूनियन चाहते हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर भी आपको छोड़ करके तो जाना नहीं चाहते हैं और फ्यूचर में यही होगा भी कि हज़ार मुश्किलों को पार करके आप दोनों एक दूसरे के साथ आएंगे, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि हज़ार मुश्किलें आएंगी तो, लेकिन आप आप उन सब से लड़ जाओगे और ये भी पर्सन उन सब से लड़ जाएंगे और फाइनली आप दोनों की जीत होगी, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय।